श्रीमान् वेङ्कटनाथार्यः कवितार्किककेसरी वेदान्ताचार्यवर्यो मे सन्निधत्तां सदा हृदि। अब हम श्रीस्तुति स्तोत्र ग्रंथ का सोलहवां श्लोक देखने जा रहे हैं। ये मात्र सोलहवां श्लोक नहीं है, ये श्री स्तुति का एक सोल अति प्रमुख श्लोक भी माना जाता है। कांचीपुरम मंदिर में, लक्ष्मी जी के मंदिर में, महालक्ष्मी जी के मंदिर में बाहर वेदांत देशिक जी इस श्लोक की प्रार्थना कर, श्लोक बोलते वक्त वहाँ उस ब्रह्मचारी गृहस्थाश्रम को स्वीकारने के लिए तत्पर व्यक्ति के लिए लक्ष्मी जी कृपा वृष्टि की, कृपा से धनवृष्टि की, ऐसा जिसके लिए ही ये स्तोत्र ग्रंथ रचित किया गया था। उस ब्रह्मचारी को संतुष्ट करने के लिए आवश्यक धन से गृहस्थाश्रम में प्रविष्ट कराने के लिए स्वामी वेदांत देशिक लक्ष्मी जी से प्रार्थना करते करते हैं इस स्तोत्र के जरिए। उसमें जब ये श्लोक बोला गया था, अर्थात रचाया गया था, उस वक्त ही मंदिर के आंगन में धन की वृष्टि हुई, ऐसी एक प्रसिद्धि है। वहाँ उसका चित्र भी लिखा हुआ है। वो ये श्लोक है। योगारंभत्वरितमनसो युष्मदैकान्त्ययुक्तं धर्मं प्राप्तुं प्रथममिह ये धारयन्ते धनायां तेषां भूमेर्धनपतिगृहादम्बरादम्बुधेर्वा धारा निर्यान्त्यधिकमधिकं वाञ्छितानां वसूनाम्। श्रद्धा से इस स्तुति को बोलने वालों को लक्ष्मी जी ज़रूर कृपा वृष्टि की करती है, इसमें शंका नहीं है। इस श्लोक में जो भाव है वो भाव सहित इस श्लोक को बोलना बहुत ज़रूरी है, इसलिए बहुत सावधान समझने के लिए प्रयास करें। पदच्छेद करता हूँ। योगारंभत्वरितमनसः युष्मदैकान्त्ययुक्तं धर्मं प्राप्तुं प्रथमम् इह ये धारयन्ते धनायां तेषां भूमेः धनपतिगृहात् अम्बरात् अम्बुदेः वा धारा निर्यान्ति अधिकमधिकं वाञ्छितानां वसूनाम, ऐसा पदच्छेद है। इस दुनिया में इह ये ये जनाः, इह ये, इस दुनिया में जो लोग योगारंभत्वरितमनसः, ज्ञानयोग तदंगभूत कर्मयोग, इन दोनों के जरिए भक्ति योग इत्यादि का आचरण करने के लिए आतुर लोग हैं, अर्थात तत्पर लोग हैं, उसी में अपनी तत्परता दिखाने वाले हैं, उसी में त्वरा रखने वाले हैं, उद्वेग रखने वाले हैं। ऐसे योगारंभ त्वरित मनसः ये इह युष्मदैकांत्ययुक्तं धर्मं प्राप्तुं, परमैकांति होकर अर्थात अर्थात परमात्मा के सिवाय और किसी वस्तु में रुचि नहीं रखते हुए और प्रार्थना भी परमात्मा से ही करेंगे, क्योंकि इस प्रकार कर्मानुष्ठान अर्थात वर्णाश्रम धर्म अनुगृहीत जो कर्म है उस कर्मानुष्ठान करने के लिए जो तत्पर रहते हैं याग यज्ञादि, उनके लिए धन की आवश्यकता तो है, वो धन तो और किसी से अपेक्षा भी नहीं करेंगे, इसलिए उनको प्रार्थना करने के लिए भी एकमात्र जगह है तो वो लक्ष्मी जी और भगवान श्रीमन नारायण है, और किसी से अपेक्षा नहीं रखेंगे। वैसे लोगों को परमैकांति शब्द से कहते हैं। युष्मदैकांत्यम, आप दोनों के एकांति बन के रहना है, अर्थात आप दोनों ही उनके लिए सब कुछ हैं ऐसे रहने वाले, अर्थात युष्मदैकांत्य युक्तम धर्मम, अर्थात आप दोनों से मिले उसके जरिए वे लोग धर्म का अनुष्ठान करें तो उसके जरिए फल पाएं तो ही उनके लिए संतोष मिलेगा, ना तो इतर मार्ग से अगर उनको धन मिला और उस धन से वे लोग धर्मानुष्ठान करें और उसके जरिए मोक्ष प्राप्त करें, ये रास्ता वे लोग अपनाते नहीं हैं। इसलिए युष्मदैकांत्य युक्तम धर्मम प्राप्तुम, ऐसे धर्म का अनुष्ठान करने के लिए, और योगारंभ त्वरित मनसः युष्मदैकांत्य युक्तम धर्मम प्राप्तुम प्रथमम इह ये धारयन्ते, इसी के लिए जो धनायाम धारयन्ते, धनेच्छाम धारयन्ते, धन की इच्छा करने का कारण भी यही है। धन की इच्छा करने, करना गलत नहीं है, धन की इच्छा रखना चाहिए और धन की इच्छा इसलिए रखना चाहिए कि वो उसके जरिए हम धर्मानुष्ठान करें। विद्या ददाति विनयम विनयाद्याति पात्रताम पात्रत्वात् धनमाप्नोति धनात् धर्मम ततः सुखम। ऐसा एक कवि भी कहते हैं, विद्या विनय को देने वाला है। विनय से एक व्यक्ति पात्रता को प्राप्त करता है, योग्यता को प्राप्त करता है। विनय के बिना विद्या आएगी तो वो योग्यता को नहीं प्राप्त करता है। आ इसलिए विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे, ऐसा गीताचार्य भी कहते हैं। विद्या विनय संपन्न ब्राह्मण होना जरूरी है, क्योंकि विद्या विनय को नहीं देता है तो विद्या व्यर्थ है। अगर विद्या और विनय दोनों मिलकर पात्रता को देती है और पात्रत्वात् धनम आपनोति, वो पात्र होने की वजह से वो धन की प्राप्ति करता है, धन से फिर से धर्मानुष्ठान करता है, फिर से धर्म के जरिए सुख पाता है। ऐसा ही क्रम लौकिक विषय में भी, लौकिक श्लोक अर्थात कवि से रचित श्लोक में भी कहा गया है। उसी प्रकार धर्मार्थ, धर्म का अनुष्ठान करने के लिए ही धन की अपेक्षा जो योगारंभ त्वरित मनसः रखते हैं, योग के प्रारंभ में योग आरंभ करने के लिए त्वरा रखने वाले वाले मन वाले, और उनकी मन त्वरा रखती है। किसके लिए त्वरा रखती है? योग को प्रारंभ करने के लिए, अर्थात भक्ति योग को प्रारंभ करने के लिए। उसके लिए क्या करना है? धर्मानुष्ठान करना है। चोदना लक्षणार्थो धर्मः, वेद विहित इष्ट साधनता कहा धर्मः, ऐसा धर्म शब्द का निर्वचन कहा गया। अर्थात वेद से विहित अग्निहोत्रादि अनुष्ठान करना ही धर्म है। वेद निंदित कामों को करना वो अधर्म है। इसलिए वेद विहित और इष्ट साधनता भी होना है। अपने इष्ट को साधन करने में वो क्षमता रखने वाला जो काम है वो धर्म कर, धर्म कर्म है। उस धर्म का अनुष्ठान करने के लिए ही, उस धर्म का अनुष्ठान करने से ही भक्ति योग मिल सकता है। भक्ति योग का आरंभ करने के लिए जो त्वरा रखते हैं वे पहले कर्मानुष्ठान में त्वरा रखते हैं। अर्थात वर्णाश्रमादि विहित, वर्णाश्रम विहित धर्म को अनुष्ठान करने से ही उनको याग यज्ञादि में अधिकार मिलता है। भगवत आराधन में, भगवत पूजा में उनको योग्यता मिलती है और बाद में याग यज्ञ आदि करने से, और वो भी निष्काम करना, कर्म करना है, अर्थात उसके फल के उद्देश्य के बिना करना है। फल के उद्देश्य के साथ करेंगे तो स्वर्ग आदि मिल जाएगा। इसलिए फलत्याग पुरस्सरम, अर्थात सात कर्मण्येव अधिकारस्ते महाफलेषु कदाचन, इसी के लिए आया है। और कहीं कहीं यूज करते हैं, उपयोग करते हैं लोग। बहुत सारे कथाकार इस, इस विषय में अपना मार्ग छोड़कर भी कहा कथा करना शुरू कर देते हैं। भले उसका अलग अलग उपयोग हो सकता हो उनके मन से, मन के हिसाब से, परंतु यथाभूत अर्थ तो यही है, कर्मण्येव अधिकारस्ते, धर्म कर्म धर्मानुष्ठान करने में ही तुझे अधिकार है, उसमें फल, फल की अपेक्षा इसलिए नहीं रखना है, क्योंकि फल की अपेक्षा रखोगे तो वो वही फल मिलेगा जो स्वर्ग आदि है, परंतु हमें चाहिए मोक्ष है, इसलिए फल की इच्छा नहीं रखते हुए जो कर्म धर्मानुष्ठान करते हैं, क्योंकि वही लोग परमैकांति हैं। क्योंकि स्वर्ग आदि की अपेक्षा करते हुए धर्म कर्म करेंगे तो वह परमैकांति नहीं है। इसलिए युष्मदैकांत्य युक्तम धर्मम, आप दोनों को प्राप्त करने के लिए इच्छा के सहित जो धर्मानुष्ठान करते हैं उनको धनायाम धारयन्ते। धनाया का मतलब है धनेच्छा। धनेच्छाम ये धारयन्ते या ये लोग धारण करते हैं, तेषाम उनके लिए भूमि से मिलेगी, धनपति कुबेर से मिलेगा, मिलेगी, ऐश-, ऐश्वर्य प्राप्ति होगी। धनपति गृहात यानी कुबेर घर से, कुबेर के घर से, अंबरात अथवा आकाश से, अंबुदेर्वा समुद्र से, कहीं से भी धारा निर्यान्ति अधिकमधिकम, अधिकमधिकम वांच वसूनाम वांछितानाम वसूनाम धारा निर्यान्ति। वांछितानाम वसूनाम अपेक्षित वसु ऐश्वर्यों का, अष्टैश्वर्यों का धाराएं बहते हैं उनके घर में। और जो सच में धर्मानुष्ठान करने के लिए ही धन की इच्छा रखते हों तो उनके लिए सब कुछ मिलता है। ऐसा क्योंकि हम रघुवंश महाकाव्य में द्वितीय सर्ग में एक सुंदर प्रसंग देखते हैं। वरतंतु महर्षि के शिष्य कौत्स करके वो राजा के पास पहुंच जाते हैं, क्योंकि उनके गुरुजी के लिए दक्षिणा देना चाहते थे, परंतु गुरुजी पहले से तो राजी ही थे, इसलिए उनको अपेक्षा नहीं थी। अपेक्षा नहीं है, तू जाकर अपनी विद्या को और <coughs> सब लोगों को दो। <coughs> चौदह साल में चौदह विद्या को तुझे सिखाया हूँ, इतना दिन गुरुकुल में रहकर अध्ययन किया है, उसका और कई शिष्यों को सिखाना ही उसका मुख्य उद्देश्य होना है। ऐसा करके विदा देते वक्त ये नहीं समझते हुए, नहीं नहीं अपने पास जो भी धन है उसे देने की इच्छा से उसने कह दिया कि मैं आपको कुछ न कुछ देना चाहता हूँ। तब गुरुजी ने कहा, तब तो तू सोलह हजार सोना दे दो, सोलह सोलह हजार, क्योंकि अच्छा चौदह हजार, क्योंकि सोलह विद्या सोलह विद्या सीखे हैं इसलिए सोलह हजार धन कॉइन धन धन दे दो, ऐसा बोल दी। उस वक्त सोना में ही होता था ना धन, इसलिए एक सोने का सिक्का को एक धन बोलते हैं। ऐसा सोलह हजार मांग लिए, कहाँ से देगा वो बेचारा? अपने पास सोलह रुपया रखा होगा तो उसने उनको देना चाहता था, तो सोलह हजार कहाँ है? और राजा के पास गया, इस संदर्भ को बताया, और राजा तो उसी वक्त अपना सर्वस्व दान करके या एक, एक यज्ञ किया, यज्ञ के अंत में सर्वस्व दान करना है, सभी ऐश्वर्यों को दान में दे दिया। से विश्वजीत याग करते हैं, विश्वजीत यज्ञ के अंत में सर्वस्व दान करना पड़ता है। सभी स, स, विश्वजिति क्षितिशम स निशेष विश्राणित कोशजातम उपात्त विद्या गुरुदक्षिणार्थी कौत्सः प्रपेदे वरतंतु शिष्यः। गुरु की दक्षिणा के लिए प्रार्थना करते हुए वरतंतु के शिष्य समर आ गया। इनके पास उनको अर्घ्यपाद्य आचमनीय देने के लिए भी सुवर्ण पात्र नहीं है, इसलिए समृण्मये वीत हिरण्मयत्वात् करके मट्टी मिट्टी के बर्तन में अर्घ्यपाद्य आचमनीय इत्यादि समर्पित करके उनको स्वागत किए और पूछे तो बताया इस प्रकार की घटना है। तब उन्होंने कहा कि मैं ऐसा सब कुछ दे दिया हूँ, क्या करूँ? तब वरतंतु के शिष्य कौत्स ने बताया, मैं और किसी राजा के पास जाता हूँ। तब राजा ने दो रोका, ये इस प्रकार का नया मेरा नाम खराब हो जाएगा, नहीं, मेरा नाम अभी तक ऐसा नहीं है, अपेक्षित लोगों को देता रहा हूँ, पहली पहली बार मुझे इस प्रकार का की अपकीर्ति मिलना उचित नहीं है, इसलिए रुको, कल सुबह तक रुको, मैं तुझे व्यवस्था कर देता हूँ। ऐसा बोलकर अपने भटों को बुलाकर दूसरे दिन कुबेर के ओर, कुबेर की नगरी के ओर प्रस्थान करने के लिए बोल दिए अपने सेना को। उनसे उनसे जीत पाकर उनकी संपत्तियों को उठा लाएंगे, जिससे ये काम हो जाएगा।
तब उसी दिन रात में कुबेर डरते हुए उनके लिए अपेक्षित धनराशि को वहाँ उनके कोष में, कोषगृह में अर्थात ट्रेशरी में बारिश कर दिया। उसे इधर याद रखते हुए वेदांत देशिक जी कहते हैं, भूमेः धनपति गृहात्, क्योंकि वो तो धर्म धर्म कर्म के लिए उन्होंने गुरुदक्षिणा के लिए मांगा, इसलिए वो तुरंत मिल गया। इसलिए अच्छा काम करने के लिए जब भी धन की अपेक्षा रखते हैं उनके लिए कहीं से भी मिल जाता है। अंबरात अंबुदेर्वा धारा निर्यांति, अधिकमधिकम निर्यांति, ये अपेक्षित से भी ज़्यादा मिल जाता है। वसु वांछितानाम वसूनाम, वांछितानाम अपेक्षित मन मन मनपसंद सब प्रकार की संपत्तियां अर्थात गायें मिल जाते हैं, गो संपत्ति मिल जाती है, धन संपत्ति, धान्य संपत्ति, इस प्रकार अष्टविध ऐश्वर्य भी मिल जाते हैं। ऐसा कहने के लिए श्लोक प्रवृत्त है। इह ये योगारंभत्वरितमनसः युष्मदैकान्त्ययुक्तं धर्मं प्राप्तुं प्रथमं धनायां धारयन्ते तेषां भूमेः धनपतिगृहात् अंबरात् अम्बुदेः वा अम्बुदेः वा वाञ्छितानां वसूनां धाराः अधिकमधिकं निर्यान्ति, बाहर निकल जाते हैं, अर्थात उनके पास आ पहुंचते हैं। इस प्रकार हम हम दो चीज़ इसमें समझना है। धार्मिक काम के लिए अपेक्षा रखना है, वो भी भगवान से ही अपेक्षा रखना है, भगवान श्री विष्णु से ही और लक्ष्मी जी से ही अपेक्षा रखना है और किसी से नहीं। इस प्रकार दो भाव इसमें कहा गया है। ऐसा है तो कंडीशन दो ही हैं, भगवान से प्रार्थना करना है और धर्म कर्म का उद्देश्य करके करना चाहिए, तो ज़रूर मिल जाएगा, ये मतलब है। योगारंभत्वरितमनसो युष्मदैकान्त्ययुक्तं धर्मं प्राप्तुं प्रथममिह ये धारयन्ते धनायां तेषां भूमेर्धनपतिगृहादम्बरादम्बुधेर्वा धारा निर्यान्त्यधिकमधिकं वाञ्छितानां वसूनां। कवितार्किकसिंहाय कल्याणगुणशालिनि श्रीमते वेङ्कटेशाय वेदान्तगुरवे नमः।